दाल चावल बच्चे हो या बड़े, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है। तो आज हम बनाने वाले हैं मिक्स दाल तड़का, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, उससे भी टेस्टी आज हम घर पे बनाएँगे। इसके लिए यहाँ पे हमने देखिए ढेर सारे दाल लिए हैं। इसमें है यहाँ पे जो छिलके वाली उड़द दाल होती है वो है, यहाँ पे थोड़ी सी चना दाल या बिना छिलके वाली उड़द दाल, अरहर दाल, थोड़ा सा मटर दाल और यहाँ पे मूंग दाल और यहाँ पे मसूर दाल। इन सभी दालों को लेने के बाद इसको हम डालते हैं एक कटोरी में। तो यहाँ पे मिक्स दाल तड़का आज हम बना रहे हैं बहुत ही इजी तरीके से। तो आप लोग को अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो यहाँ पे देखिए हमने कटोरी में दाल को डाल दिया है और इसमें हमने डाल दिया है पानी। तो सबसे पहले दाल को हम धुल लेते हैं, इसके ऊपर पाउडर टाइप का लगा होता है, थोड़ी बहुत गंदगी रहती है ना, वो भी साफ़ हो जाएगी। तो यहाँ पे दो पानी से इसको हमने रगड़ करके अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। और पानी को निकालने के बाद लेते हैं कुकर और दाल को हम डाल देते हैं। पानी को भी हम बाद में डालेंगे अलग से। तो दाल को पहले हम छान करके कुकर में डालते जाते हैं। यहाँ पे देखिए दाल को हमने डालने के बाद यहाँ पे दो खड़े लहसुन लिए हैं और उसको हल्के हल्के जो ऊपर के छिलके होते हैं उसको हमने हटा करके इसमें डाल दिया है और तीन हरी मिर्च को डाल देते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं एक से डेढ़ लीटर के करीब पानी। तो यहाँ पे हमने पानी डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं हल्दी और साथ में नमक। यहाँ पे एक चम्मच नमक डाल दिया है और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इन दोनों को डालने के बाद अब इसमें हम डाल देते हैं कस कस्तूरी मेथी और उसको भी डालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे हींग। फ्लेवर के लिए बहुत ही बढ़िया होता है, डाइजेशन के लिए भी बहुत सही है, तो हींग ज़रूरी थोड़ा ऐड करें। और इसका अब हम लगाते हैं ढक्कन और इसको गैस पे चढ़ा करके गैस को ऑन कर देते हैं। गैस की मीडियम फ्लेम पे इसको हम 10 मिनट तक पका लेते हैं, तीन से चार सीटी आने तक। यहाँ पे देखिए सीटी आने लगी है, तो दाल जो है जल्दी ही पक जाती है। तो यहाँ पे देखिए दो सीटी जैसे ही आई है और दो पहले आई है तो गैस को हमने बंद कर दिया है। और अब यहाँ पे कुछ सब्जियाँ भी हमने काट रखी हैं, जैसे कि यहाँ पे बड़े बड़े साइज़ के गाजर, दो बड़े साइज़ के टमाटर, यहाँ पे शिमला मिर्च हमने लिया उसको भी बड़े साइज़ का काटा है, प्याज को हमने बारीक काटा है, यहाँ पे लाल मिर्च, यहाँ पे अदरक और लहसुन सभी को हमने काट करके थाली में रख लिया है। और यहाँ पे सीटी निकलने के बाद ढक्कन हटाते हैं कुकर का। देखिए दाल जो है अच्छी तरह से पक गई है। थोड़ी थोड़ी दाल को हम ना खड़े ही रखे हैं, बहुत ज़्यादा इसको नहीं पकाए हैं। गैस पे हम चढ़ा देते हैं फिर कढ़ाई, उसमें हम डाल देते हैं सरसों का तेल। तो दाल में जब भी तड़का लगाइए सरसों के तेल में लगाइए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और तड़के में हम डाल देते हैं पहले तेज़ पत्ता दो और यहाँ पे जीरा एक चौथाई चम्मच, और ये दो, दोनों तड़के जल जाएंगे तो इसमें हम डाल देते हैं लहसुन और जो अदरक हमने काट के रखे हैं उसको डाल देते हैं। तो तड़के को तो आप ज़रूर ही जलाइए, तड़का अच्छी तरह से जलेगा तो फ्लेवर अच्छा आएगा दाल का। यहाँ पे लाल मिर्च को हमने डाल दिया है, वो भी जल गया, तो हमने प्याज जो काट रखी है उसको डाल देते हैं। प्याज को थोड़ा गलने में, सॉफ्ट होने में टाइम लगता है, दो से तीन मिनट लग जाते हैं अगर गैस की फ्लेम को हाई करके हम करते हैं तो। तो, तो इसलिए गैस को यहाँ पे हमने मीडियम कर दिया है और मीडियम फ्लेम पे हमने तीन मिनट तक भून लिया है। प्याज को चलाते रहेंगे और प्याज यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा इसका जो मॉइस्चर है कम होने लगा है और ये थोड़ा सॉफ्ट होने लगा। तो इसको गलने के लिए इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। यहाँ पे इतना नमक हमने नहीं डाला है, एक चौथाई चम्मच हमने नमक डाल दिया है और इसको हम चला देते हैं। और प्याज देखिए यहाँ पे गल गया है। अब जो गाजर है, शिमला मिर्च है, उसको भी हम डाल देते हैं। उसको भी सॉफ्ट होने में थोड़ा सा समय लगेगा ही, तो इसको भी हम डाल देते हैं। और इसे इन दोनों से इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा और खाने का टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ पे हमने दोनों चीज़ को डाल करके चला देते हैं और चलाते हुए एक मिनट हम भून लेते हैं। और भूनने के बाद अब इसमें हम डाल देते हैं जो हमने टमाटर काट रखे है उसको डाल देते हैं। और टमाटर को गलने तक बस इन सभी सब्जियों को हमें पका लेना है चला चला करके। गैस के मीडियम फ्लेम पे हमने इन सभी सब्जियों को भूनना है। यहाँ पे हमने टमाटर डाल दिया है और टमाटर डालने के बाद इसको हम चला देते हैं। और यहाँ पे देखिए टमाटर भी जो है गलने लगा है, देखने से लग रहा है दो मिनट में। और इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच भर के किचन किंग मसाला, जिसका टेस्ट यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी लगता है दाल तड़के में या सब्जी में किसी में। यहाँ पे आधा चम्मच हमने गरम मसाला डाल दिया है और उन दोनों को डालने के बाद चला देते हैं। बाकी वगैरह मसाले की डालने की ज़रूरत ही नहीं है। मिर्च को तो हमने तड़के में डाल दिया है और दो पहले ही बॉयल कर लिए हरे मिर्च को। और यहाँ पे मसाले को चलाते हुए हम भून लेते हैं। मसाला देखिए भून गया है तो हमने जो दाल बॉयल करके रखा है उसको डाल देते हैं। और यहाँ पे गर्मा गर्म दाल जाते ही देखिए जो दाल है अच्छी तरह से बॉयल होने लगी जाते ही। और दाल डालने के बाद अब इसको हम चला देते हैं। चलाने के बाद एक बॉयल आने तक इसको हम पकाएंगे। गैस को हमने हाई कर दिया, हाई फ्लेम पे। और इसको हम अच्छी तरह से नीचे से ऊपर तक चला देते हैं ताकि मसाले जो है ना सभी दाल में मिक्स हो जाए। यहाँ पे देखिए दाल में बॉयल आने लगा है तो इसको हम फिर चला देते हैं। नीचे जो दाल है ना, जब हम तड़का लगाते हैं तो नीचे जलने लगती है, बहुत जल्दी पकड़ने लगती है कढ़ाई में। तो इसका ध्यान रखें, बीच बीच में चलाते रहें। और गैस की फ्लेम को हमने बंद करके इसको नीचे उतार लिया। पाँच मिनट बाद देखिए थोड़ा थोड़ा ठंडा हो गया तो इसको हम लेते हैं एक बर्तन और उसमें हम डाल देते हैं सभी दाल को। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही टेस्टी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल दाल बन करके रेडी हो गए हैं। आप लोग इस दाल को इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। इसे आप बाटी के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं या दाल चावल के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लग रहा था। आप लोग एक बार इस तरीके से जब बनाएंगे तब पता चलेगा कितना टेस्टी बनता है। बिल्कुल यूनिक तरीके से एक बार ढाबा स्टाइल या रेस्टोरेंट स्टाइल।